तो क्या आप अपने हज़ारों साल पुराने mouse के cursor के आइकन को चेंज करना चाहते हो एक गन में, या फिर सुपरमैन में, या फिर अपनी क्रश की फोटो से? तो भाइयों क्या हाल चाल है। मुझे पता है कि मैं इस video को बहुत ही ज़्यादा लेट बना रहा हूँ। मैं इस video को होली में बनाने वाला था, पर कुछ दिक्कतों के कारण मैं इस video को बना नहीं पाया। पर होली का एक बहुत ही बढ़िया इंसिडेंट आपके साथ शेयर करता हूँ। होली के दिन मैं अपने दोस्तों के साथ होली खेलने गया था और तब मैंने कुछ अलग ही सीन देखा। मैंने देखा कि कुछ लड़के मिलकर एक लड़के को रंग लगा रहे, और आप बोलोगे कि होली का दिन है, नॉर्मल है, हर कोई हर किसी को रंग लगाता है। पर मैंने देखा कि उसके दोस्तों ने उसके पैंट के अंदर रंग लगाया। कसम से यार, उस लड़के के दोस्तों ने उसका पिछवाड़ा लाल कर दिया। और तो और वो लोग ये भी बोल रहे थे कि बुरा ना मानो होली है। मैंने कहा ये भी ठीक है, तो cursor का आइकन को चेंज करने के लिए आपको एक ऐसे फोटो की जरूरत होगी जिसका बैकग्राउंड नहीं है।
ए video बना।
मेरे पास एक फोटो है, रुको मैं इसको अपनी तिजोरी से निकालता हूँ। ये रहा वो फोटो।
ए मेरे हैंडसम फोटो के साथ क्या करने जा रहा है? कुछ उल्टा सीधा मत करना, ठीक नहीं होगा।
अबे चुप कर यार, हैंडसम फोटो। तो फोटो को cursor बनाने से पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें जरूर ध्यान में रखनी है। नॉर्मली जो cursor का मेन पॉइंट होता है वो थोड़ा सा लेफ्ट की ओर होता है। आप जो भी इमेज को यूज करना चाह रहे हो उसको थोड़ा सा लेफ्ट की ओर रोटेट कर लेना और स्ट्रोक यूज करना ना भूलना। जिनको नहीं पता कि स्ट्रोक क्या है उनके लिए मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। मैं अपने कंप्यूटर के cursor को थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरा जो ये cursor है, ये इसका कलर जो है वो व्हाइट है, पर इसके आउटर एरिया में आपको थोड़ा सा ब्लैक ब्लैक दिखेगा। ये जो आउटर लाइन है ब्लैक कलर का, इसी को स्ट्रोक कहा जाता है। तो इसको आपको हमेशा अपने कोई भी cursor के इमेज के ऊपर ऐड करना है। ये स्ट्रोक यूज करना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप देखोगे कि मेरा जो ये cursor है इसका जो कलर है वो व्हाइट है, और मैं इससे अगर स्ट्रोक हटा देता हूँ और इस cursor को मैं किसी व्हाइट बैकग्राउंड के ऊपर ले जाता हूँ तो फिर मेरा ये cursor पूरे तरीके से इनविजिबल हो जाता है, मुझे दिखता भी नहीं है। और इसीलिए स्ट्रोक यूज करना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर आप चाहो तो थोड़ा सा शेडो भी आप यूज कर सकते हो। अभी मैं जिस फोटो को यूज कर रहा हूँ उस पर मैं स्ट्रोक यूज नहीं करूंगा, पर आप जरूर करना। तो सबसे पहले आपको अपने फोटो को cursor इमेज फाइल पे कन्वर्ट करना पड़ेगा। इसको कन्वर्ट करने के लिए आप कोई भी सॉफ्टवेयर वगैरह यूज कर सकते हो। मैं एकदम सिंपल सा रास्ता बताता हूँ। आप अपने ब्राउजर को ओपन करो, वहाँ पे PNG to CUR लिखो और यहाँ से किसी भी वेबसाइट में जाके आप अपने फोटो को कन्वर्ट कर सकते हो। मैंने PNG इसलिए सर्च किया क्योंकि मेरा जो ये फोटो है वो PNG फॉर्मेट पे है। नॉर्मली जो फोटो होता है जिसका बैकग्राउंड नहीं होता वो PNG फाइल फॉर्मेट पे ही होता है। मैं अभी यहाँ से सिंपली पहले वाले वेबसाइट पे जाता हूँ। यहाँ पे जाने के बाद आपको अपने फाइल को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको कन्वर्ट पे क्लिक करना है। कन्वर्ट पे क्लिक करने के बाद आपका ये फाइल कन्वर्ट हो गया है। इसके बाद आपको सिंपली डाउनलोड पे क्लिक करना है। इसको डाउनलोड करने के बाद आपको इसको अच्छी जगह पे अपने कंप्यूटर पे सेव कर देना है। इसके बाद आपको सिंपली डेस्कटॉप पे आना है। डेस्कटॉप पे आने के बाद आपको राइट क्लिक करना है, क्योंकि मैं अभी विंडोज 11 यूज कर रहा हूँ तो फिर मुझे इस तरीके का इंटरफेस दिख रहा है। फिर आपको शो मोर ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। अगर आप विंडोज 10 यूज करते हो तो फिर आपको इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा और आपको सिंपली पर्सनलाइज पे जाना है। पर्सनलाइज पे जाने के बाद आपको थीम्स पे जाना है। थीम्स पे जाने के बाद आपको mouse के cursor के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे जाने के बाद आपको ब्राउज पे जाना है। ब्राउज पे जाने के बाद आपने उस cursor इमेज फाइल को जहाँ पे सेव किया होगा उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना और उसके बाद ओके ओके क्लिक कर देना और ये आपका cursor चेंज हो चुका है। cursor के आइकन को चेंज करके आप अपने दोस्तों के साथ फ्लेक्स भी मार सकते हो और भाई देख तेरे भाई ने cursor चेंज कर लिया है। cursor चेंज करने के बाद मुझे भी इंस्टा पे टैग कर देना, मैं भी देखना चाहता हूँ कि आप किस डिजाइन के cursor को यूज करते हो। अब मुझे पता है कि मैं इस video को बहुत ही ज़्यादा लेट बना रहा हूँ क्योंकि अभी मेरी लाइफ में थोड़ी सी दिक्कतें चल रही है। भाई के लिए थोड़ा सा प्रे कर लेना और अगर video अच्छा लगा तो भाई के चैनल को Subscribe ज़रूर करके जाना।
They'll be calling me royalty.
They'll be calling me royalty.